ि इसके पहले हम लोग आईसो मेरीजम देख रहे है थे पांच प्रिकार की समभ वैटा बताया था amen प्रकार की समावयता में एक हमने स्रिंखला समावयता बताया था जिसमें चेन बदलती है अगर आपको पता हो तो हमने बताया था देखिए एक होमवर्ग भी दिया था एक क्वेशन पता नहीं आप लोगों ने किया कि नहीं किया होमवर्ग भी दिया था देखो समावयता में प्रकार की स्थिति समावेता या इस्थान समावेता ही होती है और जो यह आपका चला वेता है चला वेता एक प्रकार की क्रियात्मक समूष चमावेता होती है बेसिकली एग्री कल्चर गुरूप में यह तीन आपको जानने है जिनके उधारन हमने नोट भी करा दिये है ठीक है गुड़ अप्रनून टुवाल आप यू जल्दी से सारे लोग आए बड़ विकास पाल ब्यूटेन मताया था दूसरा पेंटेन सी फाइट एच बारा और तीसरा मने होमवर्क दियाता है से सी सिक्स एच चाहुदा कि कहीं ही तीनों मैंसे कोईन कोई एक सवाल पूंच लिया जाता है तो जरा बताना सभी लोग शारे बिद्यार्थी बताएंगे फटाफाट कि ब ऑनकुस कुमार नमस्ते चलो बाई बताओ जल्दी से विव इसका नाम इंटेन के कितने चेरा इसो मर्स होंगे इनी तीनों मैं से कोई एक वैक्वेशन यूपी के टिट में पूंचा जाता है बिव टेन के आई समर्स की संख्या पेंटेन के सिरंकला समा वहीं की संख्या औ बावाई बटे रजनीश कुमार बेरीगोट एकसेन के कितने बनाएं वाई एकसेन के एक गड़बर कर दियो रजनीश एक और होगा एक और होगा चीक है रादे रादे सतेंद्र चीक है इसके दो बखा दिया बेवटेंगे दो अपेंटेंगे पेंटेंगे तीन पेंटेंगे तीन और हेकसेन के अधिशेक कुमार गुपता फुसरों बेटा पेंटेंगे त्वार जांगे तीन एकसेन ना बताओ जड़ा एकसेन हेकसेन के हेकसेन के जल्धी बताइए जिनको नहीं आया है हेकसेन का नोट कर लें इसका नोट कर लिए तिक है इस ट्रक्चर वाजे के लिए नहीं आता है वो तो उने बता दिया था आप लोगों को ट्रक्चर इस फाइसरों ना अबना युद्ग कुमार को एकसे दो तीन पाँच वगते क जब रखेगा मृष। चलो ठीक है बहुत बड़्यां अब हम लोग पहुंसते हैं आघ जयली कमलगी की ओद अब जैलीक अमलका क्या सूत्र है और जैलीक अमलका बहुत आए इतके एए हैं आप लोगों को आघ जैलीक अमलका सूत्र आप लोगों सब्सक्राइब होता है इसका पानी जो दो आडू पानी है आग जहली कामला की जो दो आडू पानी इसको हडा दो उसको गोलते हैं ऐसे आग जहली कामला को बोलेंगे सब्सक्राइब कामला क्या सुत्र बनेगा यह चीटू सीटू ओफोर पानी यहां से अगा दो ठीक है ज्यान देना अर्पित याद वो है पास है यह धिक्ति का बिल्कुल सही है एकसेन के उन्होंने स्ट्क्चर भी बना लिया कोई दिक्कत की बात नहीं है तिक है कोई दिक्कत की बात नहीं हिए कि यह बढ़ बढ़े यहां पर एक तू सीटू को एठान साइडर एक जैली कम लो जाएगा इसकी संवाज ना इसकी संवाजना बना दे रहें सबस्क्राइब इसी को ऐसे लिखा होता है या ऐसे लिखा होता है सी ओउएच का होल ट्वाइस का होल ट्वाइस स्थी ओ ओ ओ एच का हो ज़्ट वाइस का संदशना सूत्र होगा सी ओ ओ ओ एच और रच्टो यह सी ओ ओ एच आप जयली कम लोता है देखो एच टू सी टू ओ फोल यह चेटू और जो सी टू और चार आक्सीजन है कि इतनी बाद सब को समझ मागया होगा किसी बच्चे को कोई दिक्ता को जरूर बसाए कि किसी कोई समस्थ्या कि किकर बोलते आ करो है ना वान टू क्या हो जाएगा यह देखो दो कार्पन है तुछ यह देखो ऑन कॉमा टू वान कामा टू डाई ओविक एसिड ऑन कॉमाट डाई ओविक एसिड तो यह द्वन कुमार उस्पेंद रिटावार ठीक है यहाँ अपर देखो चूकि कार्बोक्स ली कम लो होता है तो और जोड़ा जाता है तो दो नंबर पे भी है दो नंबर पे भी है वान कॉमा टू दो आई ओएक एसिड हो जाएगा टीक है इतनी बात सब लोगों का नोट होना चाहिए टीक है पॉइंट नंबर 120 रहा इसके बाद पॉइंट नंबर 121 देखते हैं पॉइंट नंबर 121 देखो यह कई बार मैं बता चुका हूं एसडलीन का मतलब होता है CH ट्रेपल बॉंड CH एसडलीन का मतलब होता है CH ट्रेपल बॉंड CH यह बच्चों इसे कहतें इसे टू-एच्टू क्या कहते हैं सी टू-एस्टू यह क्या है आजसंत्रिप्त हाइडोकारबन हैं और हम कार्बन कार्बन बंध लंबाई कितनी होगी वह कहोगे 1.20 यहां पर देखें यहां पर देखें यहां पर देखें यहां सकते हैं सकते हैं यहां पर संक्रण देखें ऐसे संख्रण हो गया जाना कि ऐसेटलीण सायए कारबाइटsom के पिजम से और करीय दाती है तो स्थेलीन बनता है बसजय और सब्सक्राइबट है और जब एसटलीन का बहुन की करण कराया जाेगा ऑरी माराई जेशन तो बच्चों इत बनेगा बेंजीन एरोमेंटिक योगिक है और मैंटिक योगिकूँ का its yoga bath हुता है पार्मुला हनोता है सिक्स सिख्स होता है इसका मुुलान उपादि मूलानुपाती सूतर दो से प्राक्त होता है यह है रोम गई के वागत영द का जल्म का जन्म ፥᭯े प्राप्त होगा बेशेन प्राप्त होगा इतनी बाद सबसको कियर हो गला हो गए ओव गया दोर कह सो थो थो सा Bowl नुट से भाण यह अद गर करा है कहाँ यह अल्ड दोर ख्या और आसमैंद्र आसमेंद्र अगले पॉइंट की वो चलते हैं अगला पॉइंट देखते हैं अज़ा केशो सर्मा एलकीन में बेटा कार्बन कार्बन बंद लंबाई 1.33 यंगे स्ट्राम होती 1.33 यंगे स्ट्राम ठीक है विसाल चौहान जया यादो ठीक है बेरी गुट यहाँ पर भवही चीड आया है कि नहीं बेंजीन का मूलाणु पाठी सूत्र नहीं है पिल्कुल सही बेंजीन पराणने के बिद्धी का वार्ण कर दिया वेरी गुट बाद बढ़ यह ये सभल आएगा हरीस को मार वीटा मूलानुमपाथी सूत्र का मतलब है कि उनके परमाड़वन का सरल्ता बंपाथ जैसे 6 कार्वन च्छ हाइडोजन से सयोग करता है तो एक कारवन एक हाइडोजन से सजोब करेगा छैसे भाग दे दो है ना तो मुलानुपाती सुत्र बन जाएगा नितेश पांडे एलकेन में 1.54 एंगेस्ट्राम एलकेन में कारवन कारवन सिंगल बॉंड जो लंबाई होती है 1.54 एंगेस्ट्राम अब इसे क्या दो खुसरो बेटा ठीक है वाका यलकेन में 1.54 एलकेन में 1.33 और यलकाइन में 1.20 जीडों कि इस इतनी बाद तो सब को समझ बाई गया होगा क्लो समझ बेन्जीन का पर्थे रोख चलो नेक्स अगला सवाद पैंजी लोराइड अएकि यहां पर द्शो यहीं पर के दंजी वोंक होता है और गार्व यहां पर अश्चनमि होता है आजेक यहां पर लिए अजी लोट होता है इस फोलVES कि ऐसा है यहां पर बच्चों हाइड्रोजन रहता है यहां पर एक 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 हाइड्रोजन रहता है यहां प पाई बंध कितने होगे बैंजी नोट कर लो पाई बंध कितने होंगे वे डिवेंजीन में सिग्मा बंध बैंचीन में सिगमा बॉंड बैंचीन में बच्चों सिगमा बंध कितने होंगे सिक्मा के लोगव एंडु आधेत कि दो ही चार पान्च शे सांथ आट नो दस ज्यारा फार लड़ा वारा सिघ्मा कितना हो जाएगा आभारा सिक्मा तीन भाई बेंजीन में बारा सिघ्मा 3 आई को बारा सिघ्मा बॉंड और तीन कि यह सिवन कुमार आपका गलत है सूत्र नरेंद रपाल का बिल्कुल सही है कि ज्यान देना नरेंद रपाल का भी गलत है यह वहां से खाइडो जांटे का भी परदीप सिंग भी परजेंट है यह वह बढ़िया या कुary से कार्बन और और एक दो तीन चार पांच है बारा सिक्मा तीन तीन फाइड़ का इसमाति अभा और यहां का दो यहां पर प्लोरीन जोड़ तो तो क्या बन जाएगा सीजिक से यह फाइट ल देखो यहां से खर कोने पर हाइड्रोजन है इसका मतलब हो जाएगा क्लोरो बेंजीन क्या ना हो जाएगा क्लोरो बेंजीन अब यहां पर बच्छो नाइट्रो बेंजीन की बात की जा रही है नाइट्रो बेंजीन आप सभी को बता है कि नाइट्रो ग्रूप होता यह नोटू का मतलब होता नाइट्रो ग्रूप क्या करते हैं बच्छों जैसे इसका इसका क्या मतलब हो जाएगा इसका क्या मतलब हो जाएगा नाइट्रो ग्रूप हो तोडे यह से सबभेएंगाना मुलब करेमी हसे फारम चश्टेशरख आ pakके सब्सक्रालाकता चलो एक सो लब हिए दिए तसे मीटने लीश नमबर पॉंचंट देखते हैं एन यहां पर कहरा था है ङर्ऑन कि बना चीक्राइब पता रिकर पर रहेगा यहां पर एक हटाके ऑच लगा दो पंटाओ को फिन्हाइस को पूछा गया था फिनल की प्रक्रती नेचर होता है सबस्क्राइब चीर्ष आम लिए और ना कि यह आम लों होता है इसकी प्रक्रति अमली यह का मतलब आप सिघ्ष फिनाल प्रक्रति होती है इसका जो प्रकृति है वो अमली होती है या इसे फिनॉल कहते हैं है फिनॉल कहते हैं ठीक है अगला एक सोटा ही सभी हम ज्यादा चीजें लहीं बता है आप फंडामेटल क्लियर करें कि एरोमैटिक योगिकों का तक क्या है बेंजीन बेंजीन का एक हाइडरोजन अटाके इसी जोड़ने से क्लोरोबेंजीन अगर बेंजीन एक रड़ान को अटाके नोटो जोड़ दिया पर नाइट्रो बैंजीन के एक हाइडोजन अपर यह रोग दिया हाइड्रोक्सी बैंजीन जिसको जो एक फिनॉल की नाम से जाना जाता है तिक बेंजोई कमल ओएक आगया ओएक ओएक का मतलब सी ओओ ओएच जुड़ेगा ठी होंकर और यहां पर छी ओओ यह बैंजोई कमल अब पहले बना हैं जीन एन बना लिया और यहां पर चेटा और चैनल इसका नाम है दिजिट एक तरह को जोडिया इसे कहते हैं जोइक क्या बोलते हैं इसे बेंजोई कमल कहते हैं बिलकुल सही है चीक है नरेंद्रपाल बेरी गुट बहुत बढ़िया अग से कुमार गुपता बेरी गुट वेपिन का देखें क्या है बेरी गुट बहुत बढ़िया नोट्स होना रहे हो ठीक है सिवं कुमार बेरी गुट अना यह बेंजोई कमल हो गया इसके बाद पॉइंट नमबर वन टू एट बेंजल डिहाइड बेंजल मतलब बेंजीन से यल्डिहाइड बेंजल डिहाइड तुरन समझ माया बेंजीन औ इसे क्या बोलते हैं इसे बेंजल डिहाइड करते हैं यह बेंजल डिहाइड होता है बेंजल डिहाइड ठीक है कोई दिक्कत नहीं है यह भी ठीक है कहीं पर भी सी वह जोड़ो किसी कोने पर जोड़ो कोई दिक्कत की बात नहीं है अगला है अब यह जितने अभी हमने पढ़ा ना वह चक्रिय योगिक ही था जो अभी हमने योगिक पढ़ाया वह सारे चक्रि योगिक नहीं थे तो चक्रिये मतलब जो साइकल बनी हो जो बंद चक्र बनाते हैं ऐसे योगिक को चक्रिये योगिक कहते हैं यह दो तरीके के होते हैं चक्रिये योगिक जब बंद स्रिंखला बनाएंगे जब चेन जो है बच्चों जब चेन बंद हो जाएगी तो उसको बो है सभी सब्वल उनों में थे अगर फूल कोई एक बदल जाए कर्ас किसी पोने नेली में खे Dubai का करद्क लावा कोई और शूदयर संदल आए तो समय जाना वो हो मोसाइकलिक नहीं होने और हो यागा साथ होना चाहिए अगर यहाँ पर ऑक्सीजन हो गया तो बिस्म चक्रियों हो जाएगा तो विक्त चक्रियों जाएगा कि इस समर्गे बात कि नहीं दो थरीके के चक्री यह होते हैं एक तो होमोसाइकलिक दूसरा हेक्रोसाइकलिक अब जैसे यहां पर लिखा साइकलो हैक्सेन साइकलो हैक्सेन मतलब हएसा चै कारवन 6 कारवं की बंद अचरिंखला होगी एक कोने पर कारवन होता एक दो तीन चाहर पांच चै और सब्सक्राइब क्यों नाम है इसका आपयों डिसी साइक्ण के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं के आगे देखेगा नेट पॉईंट है कि है cente ritz mm ज्री के बीच कार्बन के बीच कार्बन के Re prints directly प्रेकल बंद है तो यह पांच कार्बन की चेन है बंद स्रिंखला है तो पेंटेन हो चुकि बंद है इसलिए साइकलो पेंटेन हो जाएगा साइकलो पेंटेन इतनी बाद सब को समझ मागया होगा किसी को अगर कोई समस्या हो बताओ बिल्कुल बेसिक से बता रहे हैं बहुत सारी चीज़ें भी इसमें पड़े नहीं हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें बतानी है लेकिन अभी बेस हिटम क्लियर कर लिजे पहले बेस पेंटेन हो जाएगा इसलिए साइकलों जाएगा का अजीश कुमारी अच्छा नहीं होता पिटा तेस का है कि अवे तुम लो क्मट इलडरीए प्याट यखर क्यो क्या झार्य क्थन एएो गूंछी नेकली यह यह सॉएक डीटगा ने dated हो जाएकर यह साइकलो प्रोपेन यह साइकलो प्रोपेन हो गया अगला देखते हैं साइकलो ब्यूटेन चार कार्बन की बंद स्रिंखला चार कार्बन की है दो तीन चार चार कार्बन का है इसका नाम साइकलो ब्यूटेन अच्छा इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह हर कोने पर कार्बन है इसका मतलब है हर कोने पर कार्बन है यहां कार्ब कि चार्वन की संज़क्ता कि चार्वन की संज़क्ता बंद और आइड्रोजन पूरी होती है जैसे वालों यह प्रोपेन इसका क्या मतलब एक कारवन दो गारवन तीन दार्वन इनको पहले एकल बंद से बंद कर दीजे इसकी संज़क्ता देखो चार होती है एक बंद दो दो हाइड्रोजन की जदुवत दो हाइड्रोजन लगा दो एक दो दो बचा दो यहां लगा दो यह साइग्लो प्रोपेन है यह साइग्लो प्रोपेन है क्लियर है सभी को को संदीच चक्रवार्थ है कोई कोई यदिक्कत की बात नहीं कि सभी बच्चों का कमेंट आ रहा है बस खाली धयान से पढ़िए सईल्म बेतें हो जाएगा सईल्म प्रू बेवِटें मतलब हार जगे कोने पर कार्बन होता है हर कोने पर कार्बन होता कार्बन की संजोज़क्ता चार होती है तो दो बंद से पूरी हो रही दो हाइडोजन भी लगाना पड़ेगा ऐसे वहां पर साइकलो प्रोपेन में भी है सबी में यह बात है ठीक है चलो आगे अब आम लोगों को टालूइन समझना तालूइन का मतलब होता मेथिल बेंजीन इसका मतलब होता मेथिल बेंजीन अब यहां पर बचों मेथिल जोड दो एक हाइडोजन हटा के आघ कि maior और सिस्त्री लगा दो इसको भोल DAWI ए इसको za सभंबु को में मैतल बेंजीन को टालवीन कहते है यह आगे बढ़ें एक deviट क्यashğim को समेंडा है को आर्थो मेळा पियरा और क्या मतलब है आर्थो मेटा और पहरा की मीनिंग आर्थो मेटा और पहरा का आर्थ हम लोगों को समझना है ठीक है यहां तक किसी को कोई दिकतों बताओ जहां तक हमने पढ़ा है यहां तक किसी को कोई भी समस्या हो कमेंट करके पूँछ सकता है अब आप लोग समझना चाहते हैं कि आर्थो क्या होता है O मेटा क्या होता है कभी-कभी किसी एरोमेटिक योगीर के सामने O लिखा रहता है यह हम लिखा होता P लिखा होता है आर्थो मेटा और पैरा का मतलब क्या है आर्थो मेटा पैरा का क्या मतलब है यह हम लोगों को जानना है, जैसे बच्चों मालो इधार देखना, जैसे मालो यह बेंजीन है, यह आर्थो, मेटा, पैरा पोजीशन होता, इस्थती, यह आप देख रहा है ना, आर्थो, मेटा, पैरा, इसको पोजीशन कहते हैं, जैसे मालो बच्चों यहाँ पर कोई को जूड़ा हुआ यक्ष ज्यान देना सारे वच्चे ज्यान से समझेंगे से कि मालों कोई भी गरूप यहां पर जूड़ा हुआ थो एक्स तो इस यक्स के सापेच ये जो अगल बगल वाले दो होते हैं जो ये बगल वाले होते हैं इनको बच्चों कहते हैं आर्थो क्या होते हैं इनको कहते हैं आर्थो इस्थती इनको आर्थो कहते हैं ये आर्थो इस्थती इनको आर्थो इस पोजिशन कहते हैं ठीक है आर्थो कहते ह और यह जो बगल वाले होते हैं यहां पर आर्थो और यह वाले जो होते हैं इनको कहते हैं मेटा इनको कहते हैं मेटा पोजीशन यह दोनों इस सितिया मेटा पोजीशन होती है और यह जो पोजीशन होता है इसको पैरा कहते हैं तो अगर कोई भी गुरुप है यहां कोई गु नीचे जो बगल वाले हैं मेटा और नीचे वाले क्या होंगे पहरा आर्थो मेटा पहरा इस तरीके से आप लिख सकते हैं ठीक है नरेंद्रपाल बिटा आगे बताया जाएगा आगे बताया जाएगा अभी पस किवल जो है बेस क्लियर करते हुए चल रहां सारी चीज़े बताई जाएगे वहां नाम बताना पड़ेगा नाम में भरमित हो जाओगे ठीक है अभी जितना जबर पहले उसको समझो अभी वही जाल नहीं क्लियर कर पाएं जो होमो साइकलिक है सारे होमोसाइकलिक ही है ठीक है तो je per i that s जो दो कोने इनको आर्थो पोजिशन कहते हैं, इसको कहते हैं मेटा पोजिशन, इसको कहते हैं पैरा, ठीक है आर्थो मेटा पैरा, इतना समझ मा गया है सबको, आर्थो मेटा पैरा, ये यक्स है, अब जैसे हम कहते हैं, यहाँ पर एक और बना देते हैं, जैसे मानलो सबसे नीचे वाले एक बचा होता है इसको क्या ऊणते हैं इतनी बास व्कों समझने होगा, सब्सक्त century, to happen, इह सब्सक्राइब कीbon, दोखा दी मीटा, अब इसे यहाँ पर लिखना डाई क्लोरो बेंजीन, पहले दी मेंगव नहीं लेते हैं, प्रे दी माई हौना होता है, तो डाई क्लोरो बेंजीन, अगर लुखना सब्सतर्टी मीट है कि यहां पर देखो ध्यान से समझना यहां पर अगर लगा दिया अगर कहना कि आर्थों पर लगाना अर्थों पर दूसरा प्लोरीन लगाना मोच मोचा मैं लिए लेक्त की बात नहीं है लेकिन निसके सबस्ष्ट करना इसके अगला इदर रुट आधर सीयल जूर द्रूम मेंगे आप Apostle तो डाइ जीन इसका मतलब है और फो दाइ जोवाट बेंजीट एकर अगला है मेटा डाइ क्लोरो बेंजीन कैश को बनाएंगे कि मेटा डाईग वर वैंजी यह दोनों अमेटा यहा करा पर जोड़ीर यह कि पैणा डाय लगा भी ओंगा का यह फूर से और में पर फोटाइए नीचे लगा देंगे फूर यह आ उने सामने इसको बोलते हैं किया पैरा डारी लोरोमेंचीन फैरा डाय क्लोरो बेंजीन छीख है कि अनलत की जिए, सारे नोट कर लोग, हेले हैं, इस अनलत कर लोग, एक है वेरी गुट, अर्पिद याद वेरी गुट, नरेंदर पाल वेरी गुट, आर्थो, मेटा, और पैरा, आर्थो, मेटा और पैरा, मुझ अब बुस्टल्ट अब समझ करना अब इसके वाण एक और है यहां पर लिखा है आर्फोख्योरोगिन आर्फोग्लोगिन या पहले पहिला पहले इस यहां पर किल जोडएंगे किसे कहते हैं आरो फिराल क्या बुल दें हां जोडएंगे लोगों को जादर डिस्क्राइब नहीं किया उम्मीद है आप सभी को आर्फो मेटा पैरा की मीनिंग समझ में आ गया होगा कि बाई ओब और यह मोब पी जो लिखा होता है किसी क्रियात्मक समू के सापेश दूसरा वाला किस पोजीशन पर जुड़ा है उसके साथ एक शम लोग बताते हैं ठीक है इतनी बार समझ में आ गया चलो next एक बार बताओ अगर समझ में आ गया हो बताओ भई अगर यहां तक सबको समझ में आ गया हो थो बताओ जया तो कहरें कि सर आप बहुत अच्छे से समझाते हो बेटा पूरी कोसिस रहती है कि आप सभी को समझ में आए रिदिक सिंग आपका कमेंट आ रहा है बिल्कूल आ रहा है इस समय मैं पढ़ाने में बेस्ट हूँ इसलिए आप सभी के कमेंट नहीं पढ़ा रहा है यह ध्यान रखें कमेंट पढ़ाना ज्यादा बहादूरी नहीं है पढ़ाना ज्यादा बहादूरी है ठीक है और चुकि रहे गच्छी जो है लानी आप लोगों को तो पढ़ाना तो पढ़ेगा ही ठीक है जाइलीन समस्थे जाइलीन इधर देखो पहले देखो यह क्या है अभी यह साइपलो एकसेन है अभी क्या है वहांपने डयाया सिंगल यहां consumers अभिक रमें आप फिर क्या हो गया है यहां से हाइब क्या वेन हो गया तालीन हो गया क्या हो गया है कि यह ने कर से च्रेश्टौ आप फिरकर रूढ़ है यह मेटा है और यह पैरा इसके साब एच यह आर्थो पोजीशन यह मेटा है और यह पहरा है और कहरा जाइलीन तो मतलब दोस यस्त्री जोड़ता है कुल मिला के जाइलीन में दोस यस्त्री आर्थो पोजीशन पर जाइलीन बनाना है यहां पर आर्थो पोजीशन पर सियस्त्री और जोड़ो इसके साथ एक छे आर्थो पोजीशन है आर्थो पर एक सियस्त्री और जोडने से इसका नाम जैलीन हो जाएगा लेकिन आर्थो पर जोड़ा है इसलिए बैचों क्या हो जाएगा पिरूज तुम्हार क्या बात है बताओ क्या दिख्कत है कमेंट नहीं आ रहा है कमेंट तो आ ही रहा है तुम खाली कमेंटी पूछने के लिए पैदा हो जो मैं पूछ रहा है उसको समझ में आ रहा कि नई कमेंट आने जाने मतलब नहीं है आपकागा में पढ़ने का है ठीक है तो यहां पर देखो यह हो जाएगा जब दो बेंजीन रहां से जब लिए से जब तो सिस्षी जुड़ जाएगे उसका नाम जाइवीब होता है और यह देखो यहां पर में गुरूप यहां पर इसके साब एक आर्थो है यह आर्थो जाएलीन हो जाएगा इसका नाम आर्थो जाएली चलो आगे बढ़ते हैं 136 नंबर संदीर चक्रोर्ती ठीक है बढ़िया से पढ़ते रहूं ठीक है मेटा जाएलीन अब देखो मेटा जाएलीन की बात करते हैं पहले बेंजीन बनाओ पहले बच्चों बेंजीन बना दो है ना और यहां पर टालूइन बना दिया इसके साब एक आर्थो है और यह पोजीशन मेटा है मेटा पोजीशन पर सीच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कि रोहित करें इस कॉलेज में कभी स्टेडी नहीं कराया गया ठीक है वो कालेज में कराया जाए कि कम पीचर में आता है ठीक है कि अब इसे गया तो बेटा कि किसी का भी सूत्र बताना हो जैसे हमने कहा कि जो है कि अजिए होता है तो उससे दो हाइडोजन हटा दो और दो ऑचिया पाल लाओ अस्वार अचाहें नहीं हो जाएगा चलिए एक सबस्क्राइब शवी सब्सक्राइब करने गाव कि अल्ट नियुक्त कौन की तो पहले दो बैंजीन बना लिया यहां पर डालूईन बना लिया आट्व मेंटा हो गया पाईदर पेरा पे सीचरी जोड़ दिया इसको लोग से फैरा जैली इसको कहाए इस लिए इस निवास सब्सक्राइब आगे बढ़ते हैं नेक्ट जाइलीन का नाम क्या है सब जानगे पहले दो बार मेथल है बेंजीन जुड़ा हुआ कोई समस्या की बात नहीं है दो बार मेथल प्रूप जुड़ा कोई CS3 दो बार जुड़ा है तो डाई मेथल हो जाएगा बेंजीन डाई मेथल बेंजीन हो जाएगा डाई मेथल बेंजीन ठीक है चलिए आगे देखते हैं कि देखते हैं कितने लोगों को पता है साइलसलिक एसिड इसका जो है स्ट्रक्चर आप भेजिए हमें साइलसलिक एसिड का देखते हैं कितने लोग साइलसलिक एसिड जो है जल्दी से फटा पर बताओ जल्दी से सभी लोग बताए जल्दी से साइलसलिक एसिड फटावांट सालसलिक एसिड बताएं अच्छ आएए अच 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 आएए अच आएए अच आएए अच नभीन कुमार आदो जो है नाम नहीं पूछ रहे हैं यह पूछ रहे इसका जोब इस्ट्रक्चरल फार्मूला बताईए साइसली केसिट अगर कर तो अगर कर तो सही आ रहे है अगर अन्मोल अभी बता पाए हैं बागी नभीन का तो आंसर सही है बस इस्ट्रक्चर नहीं भेट पाए है कि एगन सेटली के शेट अगर कि अगर कर तो सबसे पहले बताओ जैसे सेटली केशिट अगर को बनाना है तो सबसे पहले यह बताओ कि यह क्या चीज़ इसका नाम बताईए सबी लोग इसको कहेंगे साइकलो एक्सेंड और यहां पर अल्टर्नेत सिंगल डबूल लगा दीजेगे तो इसका नाम बेंजीन हो जाएगा और यहां पर अगर ती वो ओ एज लगा दें इसका मतलब बेंजोई हम जाए तो ऑगा हम हो यहां पर इसके साथे शार्तों पोजीशन पर वे यह लगा दें जिसका अनाम है सैल सलीक से इसका अनाम है सैल सलीकिय कोई बात नहीं आज पर लो रिटिक से कभी नहीं पढ़ा समलों एक पॉइंट पहले था साइक जीटर्य कर उल्ट प्रजीन हो गया थे आप एक पर दो नमबर यहां से कहना सुरू करेंगे यह ऑच दो नमबर फिल फिल अगया दो नमबर फिल्ग दो नमबर फिल लगा दिया तो यह आपको बन गया क्या इसलिक एसली एसली पर नोट करने सवी लोग कि राइस कोर्स वाले काफी लोग बता रहे हैं कि चलो आगे बढ़ते हैं इसको बना लेना सब लोग इस्टक्चर कि इसको बना लेना सब लोग इस्टक्चर कि आपकी द्यारों का जोड़ा गलत है कि आप तो पढ़े लिए ना सब्सक्राइब आप तो पर लिए ना सब्सक्राइब बना दिये हाँ अब इदा देखेगा अब एक तरी कम लगा फोटर इसकी इसास है ये उपी कैटेड के लिए इंपोर्टेंट है आफ़ां में पिक्क्री कम लिए एंपॉइटेट ज्यादा कई बार आतया नाइट्रोफिनॉल को पिक्री कामल कहते हैं पहले बात यह नोट कर दो अगया थो हुआ है नाइट्रो फिनॉल को पिक्री कामल कहते हैं और और 246 ट्राइनाइट्रो फिनॉल होता है यहां लिखलो 246 ट्राइनाइट्रो ट्राइनाइट्रो फिनॉल 246 ट्राइनाइट्रो फिनॉल 246 ट्राइनाइट्रो फिनॉल जो हता है उसे पिक्तरी कम लगाते हैं सबी लोग नोट कर ले पहले यह लाइन नोट करिएगा ट्राइ नाइट्रो फिनॉल ट्राइ नाइट्रो फिनॉल को पिक्तरी कमल कहते हैं और इसके बाद यहाँ पर यह भी लिख लेना 246 246 अब 20 का मतलब बताएंगे 246 ट्राइ नाइट्रो फिनॉल का मतलब पिक्तरी कमल तो होता है इसका इस्टक्चर देखो हम बना रहे सबसे पहले फिनॉल बनाते हैं इसको कहते हैं यह क्या चीज़े इसको कहते हैं फिनॉल ठीक है एक नमबर दो नमबर तीन नमबर चार नमबर वांच छे तो बताईए सोविज राजपूर कमेंडार में चल्दी से बताई इस्ट्रक्चर बना के बताईए यह आपका फिनाल है अब 246 ट्राइड नाइट्रो तीन बार नाइट्रो जोड़ेगा यह और टू का मतलब नाइट्रो गुरू तीन बार यहां जोड़ना है त्री टाइंस 246 ट्राइड गलता है जल्दी बतात है टूफोर शिट्राइड अब्स रंग्कर विण कई लोग बरियां पढ़ रहे हैं सर्मा नावनी सुखला ठीक है यहार एक हमने का एप दो तीन चार पांच छे यह बताया तू पर नाइट्रो तू पर नाइट्रो थी पर नाइट्रो एक दो टीन चार पांच चह अच्छो सब्सक्रेस इसको बना लेना कि अ काफिंद दिन के एफ만 दो तीन चाग पांच शे है सेगल लोग यह एक नमबर पर में गisf लगा हुआ है दो नमबर ले नाइट्रो प्वॉर नमबर दे नाइट्रो तो पो पोर सिंस ट्राstag नाइट्रो पिनॉल तो पोर सिंस ट्राईट्रो पिनॉल इसे फिक्क्री कमल कहते हैं इसको रड़ लोग सभी लोग तू फोर सिक्स ट्राई नाइटो पिनॉल फिक्क्री कमल लग ठीक है चलो आगे आगे वरते हैं ओँग अगे इसी टोन्ट का क्या सूथ रहें सी एस ध्रीं है सी वो सीस्ता आगे रोपें ओल टू रोपेंओं डू बता चुके हैं कि समावई अच्छा ये एसी टोन्टोहें पर दी से समावईता दर साता हैं अन्यवादा आखाए सी टोन और एंडि हाइड में पर एकी टॉन में की टॉन है रोंपे नॉन टू है कि टॉन और एटीहाइड क्रियातमक समुस अमावैता क्या होगा यहां पर यह जो सी ओ है और एक है इसका सी अच्छो उधर जाएगा देखो लेकिन दोनों में क्रियात्मक समूष अमा गएता है इन दोनों में क्रियात्मक समूष अमा गयता है इन दोनों में क्रियात्मक समू शमावयता है क्रियात्मक समू समावयता कर बताया था हमने इसमें और एसी टोन में दोनों में कौन सी समावयता है क्रियात्मक समू शमावयता 142 संबर पॉइंट देखते हैं कि एल्डिहाइड एल्डिहाइड मतलब सी एच्छो गुरुप वाला कीटोर मतलब सी डबल वांडो गुरुप वाला समावई होते हैं कैसे समावई होते हैं एक मेल्डिहाइड दूसरे में कीटोर यह इसका अंसर है क्रियात्मक समु समावई था क्रियात्मक समु समावई क्र ठीक है फंक्शनल ग्रूप आई समर्स होते हैं कैसे क्रियात्मक्त समूंग वाले चलिया नेक्स्ट क्रियात्मक्त समूं वाले घर्साइए तरियात्मक्त समूंग विम्क्त भेच की हिंदानists म काफ़स होते हैं कि ऑग्रश पर कलीचावल भी विल्ट्रेवल को आ को बीच में आएका और शीयँ घृत्ष लाएगा नरी तर करिया अमु करता सकता है इस इसमें इसमें इथा दोनों के आर्विक सूतर समाने पास्क्राइब समी समय फ्रेंट में था है फंक्चनल ग्रॉप आई-स समय फॉड़ाने गए कि एकस चोल्बंबर में 745 अंधाक हमें करा साख कर फेंद बंद कि बदून रडगन रेज़ांग की बैद नियत क्ते लगबर समान होती है इस मचाहित से कार्बन हाइड्रोजन के सद्रेशां कर्ता बालों कंसे सद्रेन होता है कार्बन और हाइड्रोजन की बैदु संयोजकता लगवक्त समान होने की वज़े से कार्बन हाइड्रोजन के साथ समान होती है इसलिए कार्बन हाइड्रोजन के साथ सह संयोजक बंद बनाता है सह संयोजक बंद बनाता है सह संयोजक बंद बनाता है इसी वज़े से कार्बन हाइड्रोजन के साथ साह सायोजक बंद बना लेता है ठीक है कार्बन और हाइड्रोजन दोनों की बज़्द दुरुनात मचता लगभग सेम होती है चलिए अगला पॉइंट देखते हैं यह चैनो ती तो सबको पता है नाइट्री कमल का सूत्र है है याद करना सब लोगओ याचे आनो ओ टू नाइट्रू नोट कर लिजिए यह चेनो नाइट्रस यै तू नहींचे रहगा है टोव थीगा होता है नाइट्रस हम अलोन होता है एक क्या सूतर है यूरियालान क्या सूतर है एक सूतर यूरियालन पर्सेंटेश कितना और चैनल यूरियालiksi परसेंट लग बर क्या करक्ते हैं यूरिया में सूतर जरूरूर् नोट कर लो आप लो हैसा भी सबसे पहले प्रयोक्षाला में किस ने किया बहुलर में किया है यह ध्यानक ना वर्जीलियस किसे सब्सक्राइब प्रयोक्षाला में सरप्रसम किस ने किया वह लग में यह भी यूपी केटिट में आ चुका है इंपॉर्टेंट कुस्चन है चले एक सो पचास नंपर पॉइंट देखते हैं परयोक्षाला में निर्मित प्रथम कार्वनिक योगिक वही सिस्टमेटिक लिखा हुआ सारी कियो आएं अध्याथ यूपीज नाम पूचा जाएं पहले बार तो पूचा जाएं यूवरिया में में क्रियांतमकर संब्साएं रिस टूसीब आफ्याथ मतल्ण जो में क्रियात्मक समूह इसमें फंक्शनल ग्रोप क्रियात्मक समूह जो है एसी डेमाइड यहां पर देखो एक कारबन है एक कारबन का मतलब हो जाएगा मेथेना वाइड मेथेना माइड हो जाएगा आंना और यहां पर एनस टू का मतलब अमीनों यह पूर्व लगन मेरी लिखात अमीड अमीनों मेटर ना मे suppressed मिल कि इसमें अगर पूछा जाए कि कौम साथ त्रियात्मत सम्हूं है तो आपके अमल एमाइड होता है क्या होता है आमल एमाइड चलिए नेक्ट कि यहां से बाद लेगे क्योंकि यहीं से हमारा अलकेन सुरू हो रहा है अभी तक फंडमेंटल था है बेसिक अभी चैप्टर सु होगा जो है एलकेन इनके सब के बनाने की विधिया और इनके सब के रासाय निपूर यह सारी चीज़ हम लोग पढ़ेंगे अभी तक यह फंडमेंटल था पूरी आर्गेनिक कमिस्टी का जो बेसिक था ठीक है हमने अरो मैटिक भी बता दिया है आप लोगों को फोड़ा ब कि पाका फोड़ी चीज़ें आएंगी आपको डिटेल बताया जाएगा सारी चीज़ ठीक है एक रीकल्चन के लिए रेडियो नहीं हुआ हुआ है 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 शोग कर आए है झाल झाल